नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत की जीडीपी और फॉरेन रिजर्व से रिलेटेड एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ रही है। दोस्तों, दरअसल फॉरेन रिजर्व से रिलेटेड न्यूज़ यह है कि भारत का जो फॉरेन करेंसी का जो रिजर्व है वो अब 622 बिलियन डॉलर पर पहुँच गया है। दरअसल दोस्तों, हुआ ये था कि पिछले 2-3 महीने में भारत का जो ये फॉरेन रिजर्व है ये कम हो गया था, ये 616 बिलियन डॉलर पहुँच गया था। तो जो भारत के आलोचक देश हैं उन्होंने आलोचना शुरू कर दी थी कि भारत के रिजर्व अब कम होने स्टार्ट हो चुके हैं। लेकिन उसका भी कम होने का कारण था। कम होने का कारण यह था कि रेड सी में हूती विद्रोहियों के द्वारा शिप में अटैक किया जा रहा था, तो वहाँ से कोई भी शिप निकल नहीं रही थी उस रास्ते से, जिसकी वजह से हम अपना एक्सपोर्ट यूरोपियन कंट्री को कर नहीं पा रहे थे जितना करना चाहिए था। बहुत ज़्यादा कम तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ फिर भी हमारा बिजनेस वो कम हुआ है, जिसकी वजह से हमारे पास फॉरेन करेंसी उतनी आ नहीं पाई। तो हमारे विरोधियों को, जो आलोचक हैं, उनको एक मौका मिल गया हमारी आलोचना करने का, तो उन्होंने हमारी आलोचना स्टार्ट कर दी। हालाँकि आपको बता दें कि जो हमारा हाईएस्ट लेवल का जो फॉरेन रिजर्व था वो अक्टूबर 2021 में हुआ करता था, वो 645 बिलियन डॉलर था, वो हमारा हाईएस्ट लेवल था। अभी हम अपने हाईएस्ट लेवल से तो काफ़ी नीचे हैं, लेकिन फिर भी पिछले जो अभी 2 तारीख को जो मॉनेटरी पॉलिसी आई है आरबीआई के द्वारा, आरबीआई ने जो अपना रिजर्व अपना जो डाटा सामने पेश किया है उसमें ये बताया है कि 5.7 बिलियन डॉलर की बढ़ोतरी के साथ अब हमारा 622 बिलियन डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व हो गया है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। दोस्तों, अब दूसरी न्यूज़ एक यह है कि भारत की जीडीपी से रिलेटेड। दरअसल बात यह है कि आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने अपना एक डाटा शेयर किया है जिसमें उसने भारत की अर्थव्यवस्था की ग्रोथ की एक प्रेडिक्शन जारी करी है। तो इसमें आईएमएफ ने यह प्रेडिक्ट किया है कि भारत की ग्रोथ 2024 में करीब छः से साढ़े छः परसेंट रहने वाली है, ऐसा उन्होंने प्रेडिक्शन किया। माफ़ कीजिएगा दोस्त, छः से साढ़े छः परसेंट की प्रेडिक्शन इनकी पहले हुआ करती थी। अभी इनकी नई प्रेडिक्शन के अनुसार भारत की जीडीपी करीब सात परसेंट रहेगी, ऐसा उन्होंने अभी प्रेडिक्ट किया है। पर इनके जो डाटा आते हैं इसको भारत ने अपनी ग्रोथ से पिछले साल के डेटा को झूठा साबित कर दिया है। इन्होंने जो प्रोडक्ट की प्रेडिक्ट किया था कि भारत की ग्रोथ रहेगी, उससे भारत काफ़ी आगे निकल गया था। तो ऐसा अब इस बार भी देखने को मिलेगा जैसे अभी हमारी ग्रोथ चल रही है। इनका कहना यह है कि हम सात परसेंट तक ग्रो कर पाएँगे 2024 में, लेकिन जो दूसरे और डाटा आ रहे हैं वर्ल्ड बैंक और आरबीआई से रिलेटेड, वो ऐसा बताते हैं कि हम सेवन परसेंट की ग्रोथ को भी क्रॉस कर जाएँगे। ये भारत के लिए बहुत अच्छा होगा। भारत की ये ग्रोथ जर्नी बहुत अच्छी चल रही है फ़िलहाल।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि ये ग्रोथ जर्नी ऐसे ही बनी रहेगी, जिससे हम भारतवासियों को बहुत गर्व और सम्मान मिलेगा। बहुत हमारे लिए अच्छी चीज़ है, हमारा देश आगे बढ़ेगा। दोस्तों, इससे जुड़ी हुई कोई और डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।